हेलो राधे राधे। 108 शिवलिंग का अभिषेक किस प्रकार किया जाता है घर में, सरल तरीके से आप सभी को दिखा रही हूँ। यहाँ पर मैंने सामग्री का वीडियो पहले ही अपलोड कर दिया है। 108 रुद्री यानी 108 शिवलिंग किस प्रकार बनाए जाते हैं, इसका वीडियो भी मैं आप सबके साथ शेयर कर चुकी हूँ। पूजा कैसे करनी है, पूर्व दिशा की ओर चौकी बिछा लें, पटा ले लें, उसके ऊपर सफ़ेद कलर का आपको कपड़ा बिछाना है। हमने यहाँ पर गौरी गणेश की स्थापना की है, जो कि बहुत ज़रूरी होती है। जब भी आप अपने घर पर कोई बड़ा अभिषेक करते हैं तो उसमें गौरी गणेश की स्थापना आप ज़रूर करें। यहाँ पर भगवान के दाहिनी ओर मैं यहाँ पर दीपक तैयार कर रही हूँ। पूजा में सबसे पहले दीपक ही प्रज्वलित किया जाता है। पुष्प में रोली चावल लगाकर सबसे पहले आप दीपक का पूजन कर लीजिए, उसके बाद आपको गौरी गणेश का पूजन करना है। अगर आपके पास गौरी गणेश की मूर्ति है तो उन्हें भी आप विराजमान कर सकते हैं। अगर मूर्ति ना हो तो इस तरह से सिपाड़ी के रूप में गौरी गणेश की स्थापना करके चार बार सबसे पहले आपको पुष्प से जल चढ़ाना है। उसके बाद चंदन लगा दें, चावल लगा दें और उसके बाद जो है ना कलावा रूपी वस्त्र अर्पित करें। गणेश जी को जनेऊ आपको अर्पित करना है। इस अभिषेक को आप सोमवार के दिन कर सकते हैं। सावन के शुभ महीने चल रहे हैं, भगवान शिव का अलग-अलग तरह से अलग-अलग चीज़ों से अभिषेक आप ज़रूर कीजिए ताकि आपको पुण्य की प्राप्ति हो और आपका जीवन सुखमय रहे। गणेश का पूजन करने के बाद अपने सीधे हाथ में मैंने थोड़े से चावल लिए हैं, एक बेलपत्र लिया है। जब भी आप पार्थिव शिवलिंग की पूजा करते हैं तो उनका ध्यान करना अति आवश्यक होता है। हमने 108 रुद्री यानी शिवलिंग बनाए हैं और आप वीडियो में देख रहे हैं छोटे-छोटे से जो गोल गोल हैं वो मैंने 108 बनाए हैं और एक जो है ना प्रॉपर जो शिवलिंग का स्वरूप होता है वो मैंने बनाया है। इसके बाद मैं यहाँ पर गंगा जल से स्नान करवाऊंगी। चार बार सबसे पहले जल चढ़ाया जाता है। सबसे पहले पैर धुलाए जाते हैं, हाथ धुलाए जाते हैं, उसके बाद जल पिलाया जाता है, उसके बाद जो है ना स्नान करवाया जाता है। यही विधि होती है। तो चार बार आपको सभी पर जल चढ़ाना है। उसके बाद हम यहाँ पर गाय के कच्चे दूध से इस तरह से स्नान करवाएंगे। आपके यहाँ पर गाय का दूध अगर नहीं मिलता है, बाई चांस कई शहरों में नहीं मिल पाता, उपलब्ध नहीं हो पाता, तो जो भी दूध मिलता है उससे जो है ना आप इस तरह से अभिषेक आप ज़रूर करें। इसके बाद मैंने यहाँ पर दही लिया है तो दही चढ़ा दूंगी। इसके बाद मैं शक्कर चढ़ाऊंगी, शहद चढ़ाऊंगी और फिर जो है ना मैं घी चढ़ाऊंगी। और सभी के बीच में इस तरह से शुद्ध जल से आपको स्नान ज़रूर कराना है। अगर आप अलग-अलग चीज़ों से स्नान नहीं करा सकते हैं तो पांचों चीज़ों को एक साथ मिक्स करके पंचामृत बना लीजिए और केवल एक बार ही जो है ना स्नान करवा लीजिए। सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया है ना? कहीं कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके बाद किया जाता है अभिषेक।
अभिषेक आप लक्ष्मी प्राप्त करना चाहते हैं तो गन्ने के जूस से करें। अगर आपको कोई बीमारी वगैरह है तो आप गिलो के जूस से अभिषेक कर सकते हैं। हार्ट संबंधी दिक्कत है तो आप मौसमी के जूस से अभिषेक कर सकते हैं। आपके शत्रु बहुत होते हैं, बहुत ज़्यादा कोर्ट कचहरी के मामले अगर आपके चल रहे हैं तो सरसों के तेल से आप अभिषेक कीजिए। सभी सुखों की प्राप्ति करना चाहते हैं तो कच्चे दूध से अभिषेक कीजिए। तो इस तरह से जो है ना अभिषेक किया जाता है। शरीर की पुष्टि चाहते हैं आप तो आप घी से अभिषेक कीजिए। तो इस तरह से जो है ना अलग अलग मनोकामनाओं के लिए अलग अलग चीज़ों से जो है ना भगवान शिव का अभिषेक किया जाता है। कच्चे दूध से अभिषेक करने के बाद शुद्ध जल से स्नान करवा दीजिए। इस तरह से स्नान कराना है कि कहीं कोई कच्चा दूध, दही, घी, शक्कर कहीं लगा ना रह जाए। भगवान के ऊपर जो हमने शुरू में बेलपत्र रख दिया था, इस बेलपत्र को अपने दोनों नेत्रों से और मस्तक से लगाना है। ये बेलपत्र भगवान के ऊपर इसलिए रखा जाता है ताकि जब वो जल की तेज़ी से धारा भगवान के ऊपर आती है तो पार्थिव शिवलिंग जो है ना कहीं खंडित ना हो जाए, तो उसकी आड़ के लिए जो है ना ये रखा जाता है। इसके बाद हम कलावा रूपी वस्त्र अर्पित करेंगे, जनेऊ चढ़ा दीजिए, चंदन चावल लगा दीजिए, इत्र चढ़ा दीजिए। इस तरह से जो है ना भगवान का पूजन किया जाता है। तो आठ पार्थिव शिवलिंग का अभिषेक मैंने इस वीडियो में आपको दिखाया है। कोशिश करें कि 108 ही जो है ना आप बेलपत्र चढ़ाएं, तो मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। अगर बाई चांस अगर नहीं मिल पा रहे हैं तो जितने बेलपत्र मिल सकते हैं उतने बेलपत्र आप इन पर ज़रूर अर्पित करें। 108 पार्थिव लिंगों का जब आप अपने घर में निर्माण करते हैं, इन्हें रुद्री भी कहा जाता है। इससे आपके घर में सभी सुखों की प्राप्ति होती है, आपके घर में दुख कलेश का निवारण होता है। बहुत सारे जो भी दोष अगर आपके घर में होते हैं, निरंतर सावन के महीने में अगर इस तरह से आप अभिषेक करते हैं 108 रुद्री बनाकर, तो परम पुण्य की जो है ना इनसे प्राप्ति होती है। यहाँ पर हमने बेलपत्र चढ़ा दिए हैं। उसके बाद मैंने सेमी पत्री चढ़ाई थी। कन्हैर के फूल भगवान शिव को अति प्रिय हैं, तो हम हमने यहाँ पर कन्हैर के फूल भी अर्पित कर दिए हैं। मिल जाए तो अच्छी बात है, ना मिले तो जो मिल रहा है वही अर्पित कर दीजिए। गौरी माता के लिए मैं सुहाग का सामान लेकर आई थी, तो गौरी माता को सुहाग अर्पित कर दें। इसके बाद आपको दक्षिणा अर्पित करनी है। दक्षिणा इसलिए अर्पित की जाती है, कहीं कोई पूजा में कोई कसर रह गई हो तो दक्षिणा उसकी पूर्ति कर देती है। इसके बाद मैंने यहाँ पर भांग चढ़ाई है। भांग भी आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी। भांग और भस्म भगवान शिव को अति प्रिय है, हो सके तो ज़रूर चढ़ाएं, गुलाल चढ़ा दें, अबरक चढ़ा दें। तो इस तरह से जो है ना भगवान शिव की पूजा की जाती है, उनका श्रृंगार किया जाता है। 108 रुद्री यानी शिवलिंग बनाकर सावन के सोमवार में, अगर सोमवार के दिन अगर इतना टाइम अगर नहीं भी मिल पाता है तो सावन के महीने में किसी भी दिन जो है ना आप इस तरह से अभिषेक कर सकते हैं। अपने हिसाब से सुविधा देख लें, जब आपके पास टाइम हो, समय हो, उस हिसाब से पूजा करें, क्योंकि पूजा कभी जल्दबाजी में नहीं की जाती।
धैर्य के साथ की जाती है। यहाँ पर मैंने भोग भी लगा दिया है, फल चढ़ा दिए, मिश्री हो तो मिश्री चढ़ा दीजिए, अगर मिठाई है घर में तो मिठाई चढ़ा दीजिए और हाँ, भोग में बेलपत्र डालना बिल्कुल ना भूलें। इसके बाद हमने आरती की है। आरती आप चाहें तो दीपक प्रज्वलित करके भी कर सकते हैं, आप चाहें तो कपूर जलाकर भी कर सकते हैं। इसके बाद जो है ना मैं जल का अर्घ दूंगी। आरती करने के बाद करनी है आपको पुष्पांजलि। उसके बाद किया जाता है भगवान का विसर्जन। पार्थिव शिवलिंग जब आप अपने घर में बनाते हैं तो उनका विसर्जन आप ज़रूर करें। आप अपने घर के आसपास नदी, कुआं, जहां पर भी पानी की सुविधा है वहां पर आप विसर्जित कर सकते हैं। ना हो तो कोई एक बड़ा बर्तन लेकर उसमें जो है ना भगवान का विसर्जन आप ज़रूर करें। आशा करती हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। इस तरह से 108 पार्थिव शिवलिंग बनाकर बिल्कुल सरल तरीके से आप अपने घर में पूजन कर सकते हैं। जय श्री राधे मित्रों, राधे राधे। आप सभी को सावन के महीने की हार्दिक शुभकामनाएं।